आपका हार्दिक स्वागत बीलसी बोले तो बेटर लर्निंग चैनल पर पिछले एक स्पिच में मैंने बताया था कि रक्तदान महादान क्यों है आज ये बताने जा रहा हूँ कि रक्त कौन कौन दे सकता है रक्तदाता हर किसी को रक्त नहीं दे सकता और हर कोई रक्तदाता बन नहीं सकता कुछ योग गिता होती है जैसे आयू 18 साल से लेकर के 6 साल के बीच के लोग जो है वो उप्युक्त रक्तदाता माने जाते हैं 18 से 60 वार्स दूसरा जिनका वजन 48 किलो या उससे ज़्यादा है वो एक उप्युक्त रक्तदाता माना जाता है 48 किलो से कम वजन वाले लोग रक्तदान न करे तो बहतर रहेगा तीसरा जो संक्रामक रोगों से रही थे अर्थात स्वस्त शरीड वाला जिने एड्स, हिपेटाइटिस या किसी प्रकार की कोई संक्रामक या उन्रोग इत्यादी न हो वो एक उप्युक्त रक्तदाता माने जाते है दात्तरी माता रक्तदेने से बचे इसका मतलब यह हुआ कि जो माँ 6 मैने तक अपने बच्चे को दूद पिलाती है उनको रक्तदान करने से बचना चाहिए रक्तदान 6 मैने के बाद में किया जा सकता है गंबीर रदेरोगी या वो रदेरोगी जिनकी बाइपास सरजरी हो चुकी है उनको भी रक्तदान करने से बचना चाहिए वो उप्युक्त रक्तदाता के शेणी में नहीं रखे जा सकते हीमोग्लोबिन जिनका 12 ग्राम से कम है उनको रक्तदान नहीं करना चाहिए रक्तदाता और एक उप्युक्त रक्तदाता होने के लिए आपका हीमोगलोबिन 12 ग्राम या उससे ज़्यादा होना जरूरी है साथवा है शराबी या किसी भी प्रकार का नशा करने वाले व्यक्ति भी रक्तदान के लिए उप्युक्त नहीं माने जाते हैं ऐसे गक्तियों को रक्तदाना बनने से बचना चाहिए और तीन महा से पहले जिस किसी ने रक्तदान किया है वो रक्तदान दوبारा कर सकता है लेकिन तीन महा की अवधी एक उप्युक्त अवधी मानी जाती है कि उसके बाद में किया जा सकता है उससे पहले रक्तदान न करें तो ठीक रहता है इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली सामगरी के बारे में पता लगे पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करके बताईए कि आप कब रक्तदान करने जा रहे हैं और अच्छा लगा हो तो शेर कीजिए ठैंक्स पर आप